अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद उमर फ़ारूक, अपने चैनल Omar Speaks की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों, आज की जो एपिसोड है वो बहुत स्पेशल है एंड I request कि आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, because एक हमारी सोसाइटी में स्पेशली इन सब कॉन्टिनेंट एक बुराई है, एक माशरती, एक सोसाइटल बुराई है कि हम लोगों की backbiting करते हैं, हम लोगों की गीबत करते हैं, हम लोगों की बुराइयां करते हैं, वो चाहे ऑफिस में हो या फैमिली रिलेशंस में हो। हर वक्त लोगों में नेगेटिव एस्पेक्ट तलाश करते रहते हैं और फिर किसी दूसरे बंदे के सामने वो उन बुराइयों को हम और हाईलाइट करते हैं और उजागर करते हैं और लोगों को बताते हैं ये फ़लाना ऐसी बात कर रहा था, फ़लाना ऐसी बात कर रहा था। तो आज की इस एपिसोड में मैं आपको कुछ 5 ऐसी टिप्स देने लगा हूँ कि जिसमें हम ये देखेंगे कि हम यार इस backbiting जैसी बुराई से हम किस तरह से बच सकते हैं, क्योंकि ये एक ना सिर्फ एक मुआशरती बुराई है, एक सोसाइटल बुराई है, बट islam ने भी, हमारे मज़हब ने भी backbiting करने से, गीबत करने से, चुगली करने से बहुत ज़्यादा मना फरमाया। तो इस पर हम ज़रा फोकस करेंगे और कुछ 5 ऐसे टिप्स दूंगा कि जिनको अगर हम अपनी लाइफ में इंक्लूड कर लें तो हम इस backbiting से बच सकते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें, because I am sure मेरा ये चैनल आप लोगों की लाइफ में ज़रूर वैल्यू ऐड करेगा। जी तो दोस्तों, सबसे पहले तो ये देखने की ज़रूरत है कि backbiting होती क्या चीज़ है, चुगली गीबत एक्चुअली है क्या। चुगली, गीबत या backbiting एक ऐसी बात होती है कि जो आप जिस पर्सन के बारे में कर रहे हैं वो उसके फेस पे ना कर सकें कि आप फलाना बंदा तो इस तरह का है, तो वो इस तरह से चलता है, इस तरह के गंदे गंदे कपड़े पहनता है, इस तरह का उसके घर का माहौल इतना बुरा है। ये इस तरह की चीज़ें जो हैं हम बहुत कम लोगों के फेस पर कर सकते हैं, और अगर आप फेस टू फेस कर सकें तो वो भी एक दिल आज़ारी में आ जाती है। उसमें भी वर्ड्स का चुनाव, वर्ड्स के सिलेक्शन है वो थोड़ा सा बेहतर तरीके से करनी चाहिए। बट अगर हम ये गॉसिप कर रहे हैं किसी और दोस्त के साथ मिलकर और मजाक उड़ा रहे हैं, तो ये एक बहुत ही बहुत ही बुरी एक हैबिट है जो आज तक लोगों में डेवलप होती जा रही है। तो इसमें जो टिप नंबर 1 है कि हम किस तरह से backbiting से बच सकते हैं, वो है लर्न टू शट अप। कि हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि यार मैंने अपनी ज़ुबान को किस तरह से लगाम देनी है, अपने आप को शटअप कॉल कैसे देनी है। हम दूसरों को तो बहुत ज़्यादा शटअप कॉल्स दे रहे होते हैं कि how dare you, आप किस तरह से ये बात कर सकते हैं, but sometimes you need to shut up yourself also, कि हमें अपनी ज़ुबान पर भी काबू रखना चाहिए, हमें अपने आप को भी शटअप कॉल देनी चाहिए कि अगर कोई बुराई किसी इंसान की कर रहा है तो हम वहाँ पर खामोशी इख्तियार करें और कोशिश ये करें कि हम उसमें मज़ीद कोई एडिशन ना करें। क्योंकि जब आप एक बंदे की बुराई सुन रहे हैं, एक तो ये और बुरी बात है कि हम उसको सुन भी रहे हैं और बर्दाश्त भी करें, बट अगर हम ये सब कुछ सिर्फ सुन ही रहे हों तो भी किसी हद तक बेहतर है, क्योंकि हम उसमें कोई मज़ीद कोई बात ऐड नहीं कर रहे और फिर उसको हम किसी और इंसान को जाकर बता नहीं रहे। तो हमें अपने आप को शटअप कॉल देने की ज़रूरत है। ये टिप नंबर 1 है। Then जो टिप नंबर 2 है वो है पोलाइटली लीव।
कि अगर आप देख रहे हैं कि किसी जगह कुछ लोगों की बुराइयां हो रही हैं, backbiting हो रही है, गीबत हो रही है, चुगली हो रही है, तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि उस जगह से कोई बहाना करके या कोई ऐसा बहाना जो बिल्कुल सच भी हो, वहाँ से उठ के चले जाना चाहिए। कि आप किसी भी तरह का वॉशरूम का बहाना करके जा सकते हैं या फ़ोन कॉल किसी को मिलाकर आप जा सकते हैं। आप उस जगह को अवॉइड करें, उस जगह को लीव करें, क्योंकि जब आप एक ऐसी जगह पर बैठेंगे जहाँ पर backbiting हो रही हो, लोगों का मजाक उड़ाया जा रहा हो, लोगों को बुरा भला कहा जा रहा हो, तो दानिस्ता या गैर दानिस्ता ना चाहते हुए भी समटाइम्स कुछ ना कुछ इंसान के मुंह से निकल जाता है, और फिर या फिर समटाइम्स किसी की बुराई आपके दिल में बैठ जाती है जो फिर फ्यूचर में आपको तंग करती है, आप उसके साथ अच्छे रिलेशंस कायम नहीं कर पाते हैं, या फिर हम वो बात जो सुन रहे होते हैं वो किसी और के सामने कर देते हैं गलती से, जिसकी वजह से किसी और का नुकसान हो सकता है या हमारे ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब हो सकते हैं। तो कोशिश ये है कि ऐसी जगह को लीव कर दें। जो टिप नंबर थर्ड है वो है मेक your point clear, कि आप लोगों ने बहुत क्लियरली ऐसी जगह पर बता देना है कि यार देखें, मैं इस तरह की किसी भी एक्टिविटी में ना शामिल नहीं होना चाहता। कि आप जिस तरह की बातें कर रहे हैं, आप ये चाह रहे हैं कि मैं भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूं, तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि कोई भी इंसान किसी भी तरह की अगर एक्टिविटी में इन्वॉल्व है तो ये उसका पर्सनल फेल है, वो जो बेहतर समझता है वो करता है। मैं इस पर अपना कोई ओपिनियन नहीं देना चाहता। जो आप चाह रहे हैं कि मैं अपना कोई ओपिनियन दूं तो सॉरी टू से मैं अपना कोई ओपिनियन नहीं दूंगा। आप बात करना चाहते हैं आप बात करें, बट मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि मैं इस तरह की किसी भी एक्टिविटी से मैं थोड़ा सा अपने आप को अवॉइड करूँ, तो मैं इसलिए यहाँ से उठकर जा रहा हूँ। तो आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू जब लोगों को क्लियर करेंगे तो लोग नेक्स्ट टाइम बहुत केयरफुल होंगे कि यार इस बंदे के सामने ना किसी और की बुराई नहीं करनी, क्योंकि जब हम किसी और की बुराई करते हैं तो फिर ये हमें शटअप कॉल दे देता है और फिर वहाँ से उठ के चला जाता है, ये ना हो कि हमारे इसके साथ ताल्लुकात ख़राब हो जाएँ। तो इस तरह से थोड़ा सा बिहेव करना I think सबको सीखना चाहिए। Then जो टिप नंबर 4 है वो है माइंड your own business. हम लोगों को सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम होता है ना वो अपने काम से काम रखने में नहीं होता। हम लोग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं कि फ़लाने की फैमिली में क्या चल रहा है, हमारे हमसाई में क्या चल रहा है, किसका रिश्ता कहाँ तय हो रहा है, किसकी जॉब कहाँ लग रही है, किसकी कितनी सैलरी है, वो घर में कितना खर्च करता है, घर में कितना टाइम देता है, ऑफिस में वो क्या करता है। हम लोग अपने काम से काम रखने की बजाय हम लोग दूसरे लोगों की लाइफ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। तो कोशिश ये करें कि इस तरह की चीज़ों को अवॉइड करें, लोगों की लाइफ में इंटरफेयर ना करें, अपनी लाइफ में ज़रा थोड़ा सा मशगूल हों, उसमें ज़रा इंटरेस्ट लें, क्योंकि हमारे अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होते हैं। हम उसको अगर सॉल्व कर लें तो वो ज़्यादा बेहतर है, बजाय इसके कि हम दूसरों के गम में मरने के लिए तैयार हो जाएं, दूसरों की चीज़ें जानने के लिए तैयार हो जाएं, दूसरों की परेशानियां जानने के लिए तैयार हो जाएं और फिर दूसरों की परेशानियों को बढ़ाने के लिए तैयार हो जाएं। इन तमाम चीज़ों को थोड़ा सा अवॉइड करें, क्योंकि ये तमाम चीज़ें backbiting में आती हैं। और इस्लाम कहता है कि जो लोग गीबत में और backbiting में जो लोग इन्वॉल्व हैं तो उनकी नेकियां जो हैं वो उस इंसान के खाते में चली जाएंगी जिसकी आप बुराई कर रहे हैं। अब आपको फ़ायदा कुछ नहीं हो रहा, आपको सिर्फ एक गॉसिप मिल रही है, बट आप कर क्या रहे हैं कि अपने हिस्से की भी जो नेकियां हैं जो आपने खुद कमाई हैं, बड़ी मेहनत करके कमाई हैं, तो अल्लाह ताला आपकी नेकियों का हिस्सा जो है वो उस इंसान को दे देगा जो आप जो है उसको दे देंगे, उसको हदिया दे देंगे अपनी नेकियां। तो ये जो backbiting भी समटाइम्स जो होती है ना वो हसद की वजह से भी होती है। तो कोशिश ये करें कि हसद से भी अपने आप को बचाएं, क्योंकि हसद जो है वो नेकियों को इस तरह खा जाता है जैसे आग लकड़ियों को खा जाती है। ये टिप नंबर 4 थी। Then जो टिप नंबर 5 है वो है जनाब फियर ऑफ अल्लाह, कि इंसान जो है वो कभी भी किसी की बुराई नहीं करेगा, backbiting नहीं करेगा, किसी का बुरा नहीं सोचेगा अगर उसके दिल में खुदा का खौफ होगा। किसी का बुरा नहीं चाहेगा, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा अगर उसके दिल में खुदा का खौफ होगा। अगर इंसान किसी की बुराइयां करने में मशगूल रहता है, ठीक है, उसकी बुराइयां करता है, उसका बुरा सोचता है, उसके साथ कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी करना चाहता है कि जिसकी वजह से उसकी लाइफ को नुकसान हो, उसकी फैमिली लाइफ को नुकसान हो, तो ये वो तमाम लोग करते हैं कि जिनको खुदा का खौफ नहीं होता है। और ये सबसे ज़्यादा डेंजरस चीज़ है कि जब इंसान इस तरह की एक्टिविटीज़ में शामिल होता है, इसका मतलब है कि उसको खुदा का खौफ और मरने का खौफ जो है उसके दिल से चला गया है। और जब एक दफ़ा अल्लाह का खौफ उसके दिल से चला जाए, खुदा का खौफ दिल से चला जाए, तो फिर वो बड़ी बड़ी बुराइयाँ अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, बड़े से बड़े गलत काम करने के लिए तैयार हो जाता है, लोगों को उनके ऑफिस में, उनके घरों में परेशान करना स्टार्ट कर देता है। तो मेरी आप लोगों को यही एडवाइस है कि अपने अंदर खुदा का खौफ जो है वो ज़िंदा रखें, क्योंकि हमने एक वक्त ऐसा ही आना है कि अल्लाह की तरफ पलट कर वापस जाना है और फिर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होगी, हम दोबारा दुनिया में नहीं आ सकेंगे कि हम जब लोगों को नुकसान पहुंचाया हमने ज़िंदगी में, उसको हमें सुधारने का मौका नहीं मिलेगा। तो कोशिश ये करें कि लोगों को नुकसान ना पहुंचाएं और backbiting से परहेज़ करें, क्योंकि ये एक मुआशरती बुराई भी है और ये एक ऐसी बुराई भी है जिसको हमारे मज़हब ने मना फरमाया है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप मुझसे मज़ीद किस तरह की वीडियोज़ देखना चाहते हैं। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।